नमस्ते नमस्ते मेरे प्यारे देश्वासियों कोरोना वैश्विक महमारी के खिलाब भारत की लड़ाई बहुत मजबूती के साथ आगे बढ़ रही है आप सभी देश्वासियों की तपस्या आपके त्याग की वज़े से भारत अब तक करोना से होने वाले नुक्सान को काफी हद तक टालने में सफल रहा है आप लोगों ने कस्ट सहकर भी अपने देश को बचाया है हमारे इस भारत वर्ष को बचाया है मैं जानता हूँ आपको कितनी दिक्कत आई है किसी को खाने की परिशानी किसी को आने जाने की परिशानी कोई घर परिवार से दूर है लेकिन आप देश की खातिर एक अनुशासित सिपाय की तरह अपने कर्तव्य निभा रहे हैं मैं आप सब को आदर पुर्वक नमन करता हूँ हमारे सम्विधान में जिस वी दपीपल अफ इंडिया वी दपीपल अफ इंडिया की शक्ति की बात कही गई हैं यही तो है वो बाबा साब डॉक्टर भीमराव अंबेर्टर जी की जन्म जैन्ति पर हम भारत के लोगों की तरप से अपनी सामुहिक शक्ति का ये प्रदर्शन ये संकल्प बाबा साब को सच्ची स्थ्धाजली है बाबा साब का जीवन हमें हर चुनोती को अपनी संकल्प शक्ति और परिश्थ्रम के बलबूते पर पार करने की निरंतर प्रेनना देता है मैं सभी देश वाशियों की तरप से बाबा साब को नमन करता हूँ साथियों ये देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग त्योहारों का भी समय है और वैसे भी भारत तो उत्समों से भरा रहता है उत्समों से हरा रहता है उत्समों के बीच खिल खिलाता रहता है बैसाखी, पोहेला बैसाख, पुथान्डू, बोहाग भी हूँ बीशु के साथ अनेक राज्यों में नए वर्ष की शुरुवात हुई है लोकडाउन के इन बंधनों के बीच मैं देश के लोग जिस तरह नियमों का पालन कर रहे है जितने संयम से अपने घरों में रहकर त्योहार बड़ी साथगी पुर्ण तरीके से मना रहे है ये सारी बाते बहुती प्रेरक है, बहुती प्रसंसलिया है मैं नए वर्षपर आपके आपके परिवार जन के उत्तम स्वात की मंगल कामना करता हूँ साथियों, आज पूरे विश्व में कोरोना वैस्विक महामारी की जो स्थिती है हम सब उसे भलीभाती परिचीत है अन्य देशों के मुकाबले, भारत ने कैसे अपने यहां संक्रमन को रोकने के प्रयास किये आप इसके सहबागी भी रहे हैं और साक्षी भी जब हमारे हां कोरोन का एग भी केस नहीं था उससे पहले ही भारत ने कोरोना प्रभावित देशों से आने वाली यात्रियों की एरपोर्ट पर स्क्रेनिंग शुरू कर दी थी कोरोना के मरीज सो तक पहुँचे उससे पहले ही भारत ने विदेश से आये हर यात्रि के लिए चवदा दिन का आइसोलेशन अनिवार्य कर दिया था अनेक जग़ों पर मौल हो थियेटर हो क्लब हो जीम हो बंद करिये जा चुके थे साथियों जब हमारे हाँ कोरोना के सिरफ पांसो पचास केस थे तभी भारत ने 21 दिन के संपोन लॉक्डाउन का एक बहुत बड़ा कदम उठा लिया था भारत ने समस्या बढ़ने का इंतजार नहीं किया बलकि जैसे ही समस्या दिखी उसे तेजी से फैसले लेकर उसी समय रोकने का भरसक प्रयास किया साथियों वैसे एक ऐसा संकट है जिसमें किसी भी देश के साथ तुलना करना उचित नहीं है लेकिन फिर भी कुछ सच्चाईयों को हम नकार नहीं सकते हैं ये भी एक सच्चाईय है कि अगर दुनिया के बड़े बड़े सामर्थवान देशों में कोरोना से जुड़े आंकड़े देखें तो उनकी तुलना में आज बारत बहुत संबली हुई स्थिति में है महिना डेड़ महिना पहले कई देश कोरोना संकरमन के मामले में एक प्रकार से भारत के बराबर खड़े थे आज उन देशों में भारत की तुलना में कोरोना के केसिस पचीश से तीस गुना जादा बढ़ गए हैं उन देशों में हजारों लोगों की दुखद मृत्ति हो चुकी है भारत ने होलिस्तिक एप्रोच न अपनाई होती इंटीग्रेटेड एप्रोच न अपनाई होती समय पर तेज फैसले न लिये होते तो आज भारत के स्थिती क्या होती इसकी कलपना करते ही रूमें खड़े हो जाते हैं लेकिन बीते दिनों के अनुभवों से ये साफ है कि हमने जो रास्ता चुना है आज की स्थिती में वही हमारे लिए सही है सोशल डिस्टंसिंग और लॉकडाउन का बहुत बड़ा लाब देश को मिला है अगर सिर्फ आर्थिक द्रस्टी से देखें तो ये महंगा जरूर लगता है बहुत बड़ी किमत चुकानी पड़ी है लेकिन भारत वासियों की जिंदगी के आगे इसकी कोई तुन्ना नहीं हो सकती सीमीद संसाधनों के बीच भारत जिस मार्ग पर चला है उस मार्ग की चर्चा आज दुनिया भर में होना बहुत स्वाभाविक है देश की राज सरकारों ने भी स्थानिय स्वराज संस्ताओं के इकाईयों ने भी इसमें बहुत जिम्मेदारी के साथ काम किया है 2400 घंटे हर किसी ने अपना जीमा संभानने के लिए प्रयास गिया है और हालत को संभाला भी है लेकिन साथियों इन सब प्रयासों के बीच कोरोना जीस तरफ फैल रहा है उसने विश्व भरमें हेल्थ एक्सपर्स को और सरकारों को और जादा सतर कर दिया है भारत में भी कोरोना के खिलाफ लड़ाई अब आगे कैसे बढ़ें हम विजई कैसे हो हमारे हाँ नुकसान कम से कम कैसे हो लोगों की दिक्कते कम कैसे करे इन बातों को लेकर राज्यों के साथ निरंतर चर्चाएं की है और इन सभी चर्चाओं मैंसे एक बात उभर करके आती है हर किसी का यही सुझावाता है नागरिकों की तरफ से भी यही सुझावाता है कि लोगडाउन को बढ़ाया जाए कई राज्यों तो पहले से ही लोगडाउन को बढ़ाने का फैसला कर चुके है साथियों सारे सुझावों को ध्यान में रखते हुए यह तै किया गया है कि भारत में लोगडाउन को अब तीन मैं तक और बढ़ाना पड़ेगा याने तीन मैं तक हम सभी को हर देशवासी को लोगडाउन में ही रहना होगा इस दोरान हमें अनुशाशन का उसी तरह पालन करना है जैसे हम करते आ रहे हैं अब एक भी मरीज बढ़ता है तो ये हमारे लिए चिंता का विशे होना चाहिए कहीं पर भी कोरोना से एक भी मरीज की दुखद मुत्य होती है तो हमारी चिंता और बढ़नी चाहिए और इसलिए हमें होर्ट स्पोर्ट को इंगित करके पहले से भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा सतकता बरतनी ही होगी जिन स्थानों के होट स्पोर्ट में बदलने की आशंका है उस पर भी हमें कड़ी नजर रखनी होगी कठोर कदम उठाने होगे नए होट स्पोर्ट का बनना हमारे परिश्रम और हमारी तपस्या को और चुनोती देगा नए संकट पैदा करेगा इसलिए अगले एक सप्ता में कोरोना के खिलाप लड़ाई में कठोरता और जादा बढ़ाई जाएगी बीस एप्रिल तक हर कस्बे हर थाने हर जिले हर राज को बड़ी बारी किसे परखा जाएगा बहां लोकडाउन का कितना पालन हो रहा है उस खेत्र ने करोना से खुद को कितना बचाया है इसका मुल्यांकर लगातार किया जाएगा जो खेत्र इस अगनी परिक्षा में सफल होंगे जो अपने अहां होट स्पोर्ट नहीं बढ़ने देंगे और जिनके होट स्पोर्ट में बदलने की आशंका भी कम होगी वहां पर बीस अप्रिल से कुछ जरूरी गतिविद्यों की अनुमती छुटचाट दी जा सकती है लेकिन याद रखे ये अनुमती सवशर्ट होगी बहार निकलने के नियम बहुत सक्त होंगे लोकडाउन के नियम अगर तूरते हैं और करोना का पैर हमारे इलागे में पढ़ता है तो सारी अनुमती तुरंत वापिस ले ली जाएगी और इसलिए न खुद कोई लापरवाही करनी है और नहीं किसी और को लापरवाही करने देना है मेरे देश्वासियों कल इस बारे में सरकार की तरफ से एक विस्तृत गाइडलाइन जारी की जाएगी साथ्यों बीस अपरिल से चीनित खेत्रों में इस सिमीत छूट का प्रावधाम हमारे गरीब भाई बहनों की आजिविका को धान में रखते हुए किया गया है जो रोज कमाते हैं रोज की कमाई से अपनी जरूरते पूरी करते हैं वही मेरा एक ब्रहत परिवार है मेरी सरवोच्च प्राथिकताओं में एक इनके जीवन में आई मुश्किल को कम करना है प्रदान मंत्री गरीब पल्यान योजना के माध्यम से सरकार ने उनकी मदद करने का हर संभव प्रयास किया है अम नई गैडलाइन्स बनाते समय भी उनके हितों का पूरा ध्यान रखा गया है इस समय रभी फसल की कटाई का काम भी जारी है केंद्र सरकार और राज सरकारे मिलकर प्रयास कर रही है कि किसानों को कम से कम दिक्कत हो साथिओं देश में दवा से लेकर के राशन तक परियाप्त भंडार है सप्लाइ चेन की बाधाएं लगातार दूर की जा रही है हेल्थ इन्फास्टेक्टर के मोर्चे पर भी हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं जहां इस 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 आप दो सो बिस से जादा लेब्स टेस्टिंग का काम कर रही है विश्क्व का अनुभव ये कहता है कि कोरोना के दस हजार मरीज होने पर पंद्रासो सोलासो बेट्स की जरुवत होती है भारत में आज हम एक लाग से अधिक बेट्स की विवस्ता कर चुके हैं इतना ही नहीं छेसो से भी अधिक ऐसे अस्पताल है जो सिर्फ कोवीड के इलाज के लिए काम कर रहे हैं इन सुविधाओं को और तेजी से बढ़ाया जा रहा है साथियों आज भारत के पास भले सिमित संसादन हो लेकिन मेरा भारत के युवा वैज्यानिकों से विशेश आगर है कि विश्व कल्यान के लिए मानव कल्यान के लिए मेरे नवजवान साथियों आप आगे आए कोरोना की वैक्सिन बनाने का मेरे देश के नवजवान मेरे देश के वैज्यानिक बेड़ा उठाए साथियों हम धैर ये बना कर रखेंगे नियमों का पालन करेंगे तो कोरोना जैसी महामारी को भी परास्त करके ही रहेंगे इसी विश्वास के साथ मेरी बात समाप्त करने से पहले मैं आपका साथ बांग रहा हूँ साथ बातों में आपका साथ पहली बात अपने घर के बुजुर्गों का विशेश ध्यान रखे विशेश कर ऐसे व्यक्ति जिने पुरानी बिमारी हो उनकी हमें एक्स्ट्रा केर करनी है उने कोरोना से बहुत बचा कर रखना है दूसरी बात लॉकडाउन और सोशल डिस्टंसिंग की लक्ष्वन देखा का पूरी तरह पालन करें घर में बने फेस कवर या मास्क का और वो भी घर में बने हुए उनका अनिवारिय रुप से उप्योग करें तीसरी बात अपनी इम्मिनिटी बनाने के लिए आयुष मंत्राले द्वारा जो निर्देश दिये गए हैं उसका घरम पालन करें गर्म पानी हैं काड़ा है इनका निरंतर सेवन करें चौती बात कोरोना संक्रमन का फैलाव रोकने में मदद करने के लिए आरग्य सेतू मोबाइल एप जरूर डाउनलोड करें दूसरों को भी इस एप को डाउनलोड करने के लिए प्रेरित करें पाँचवी बात जितना हो सके उतने गरीब परिवार की देखरे करे उनके भोजन की आवशकता पूरी करे चठी बात आप अपने व्यवसाय, अपने उद्योग में अपने साथ काम करे लोगों के प्रती संबेदना रखे किसी को नोकरी से न निकाले साथ भी बात देश के कोरोना योधाओं हमारे डॉक्टर, मर्सेश, सभाई करमी, पुलीस करमी ऐसे सभी लोगों का हम सम्मान करे आदर पुरवक, उनका गवरव करे साथ कि हो इन साथ बातों में आपका साथ ये सब्तपदी विजय प्राप्त करने का मार्ग है विजय होने का हमारे लिए निस्था पुरवक करने वाला ये काम है पूरी निस्था के साथ तीन मई तक लोगडाउन के नियमों का पालन करे जहां है वहां रहे सुरक्षित रहे वयम राष्ट्रे जागरयाम हम सभी राष्ट्र को जीवनत और जागरुत बनाए रखेंगे इसी कामना के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ आपको आपके परिवार को उत्तम स्वास की मंगल कामनाए करता हूँ बहुत बहुत धनेवाद